Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम class 12th के Political Science का चैप्टर नंबर 1 यानी शीत युद्ध का दौर कर रहे हैं और इस चैप्टर का पार्ट 2 है। दोस्तों इस चैप्टर का पार्ट 1 दोस्तों हमने पहले वीडियो में कर लिया है। जिन भी विद्यार्थी द्वारा चैप्टर 1 के पार्ट 1 को नहीं देखा गया है, इसका लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और इसे शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और आज का पहला टॉपिक है दोस्तों हमारा है गुट निरपेक्षता यानी NAM, जिसे हम Non Aligned Movement के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों गुट निरपेक्षता का अर्थ समझ लेते हैं। तो दोस्तों गुट निरपेक्षता का अर्थ क्या है? गुट निरपेक्षता का अर्थ है कि किसी शक्ति गुट में शामिल ना होना और शक्ति गुटों के सैनिक गठबंधनों व अन्य बंधनों से अपने आप को दूरी बनाए रखना ही गुट निरपेक्षता का अर्थ माना जाता है। यानी दोस्तों हमें पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद दुनिया दो गुटों में बढ़ चुकी थी। एक खेमा सोवियत संघ के साथ था जो साम्यवादी खेमा था दोस्तों, जिसकी विचारधारा साम्यवादी प्रकृति की थी। दूसरा खेमा दोस्तों अमेरिका था, यानी पूंजीवादी खेमा के दोस्तों, जो पूंजीवाद पर विश्वास करते थे। तो ये जो दोस्तों गुट निरपेक्षता के देश थे, ये पूरी तरीके से दोस्तों हम कह सकते हैं कि नौ स्वतंत्र राष्ट्र थे जो इन दोनों सैनिक गठबंधनों से अपने आप को दूरी बनाए रखना चाहते थे ताकि अपना स्वतंत्र विकास कर सकें। तो गुट निरपेक्षता का अर्थ समझ गए दोस्तों। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसी से संबंधित एक और अर्थ की। गुट निरपेक्षता का अर्थ यह भी है कि दोस्तों कि वे अपनी नीति का निर्माण स्वतंत्रता से करना, ना कि किसी गुट के दबाव में आकर। दोस्तों जो भी गुट निरपेक्ष आंदोलन के सदस्य देश थे वो अपनी स्वतंत्र नीति बनाना चाहते थे। वो एक ऐसी नीति बनाना चाहते थे जिस नीति के पालन वह स्वयं करे, ना कि उनके नीति निर्माण में कोई बाहरी देश, कोई दूसरा देश उन पर अधिकार जमा ले, राइट। ये है गुट निरपेक्षता की नीति, ठीक है दोस्तों। गुट निरपेक्षता का अर्थ अंतर्राष्ट्रीय मामलों में तटस्थता नहीं है। तटस्थता का मतलब होता है दोस्तों कि पूरी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से अपना आप को अलग थलग करना, यानी विश्व में किसी प्रकार की कोई घटना हो, चाहे युद्ध हो या अन्य किसी प्रकार की घटना हो, तो उस घटना से अपने आप को दूरी बनाए रखना, ये गुट निरपेक्षता का मतलब कतई भी नहीं है। बल्कि गुट निरपेक्षता का मतलब दोस्तों है अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं के हल के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाना। यानी गुट निरपेक्षता के जितने भी सदस्य देश है दोस्तों वो अंतर्राष्ट्रीय शांति बनाए रखने में अपना योगदान देते हैं। यानी अगर मध्यस्थता की आवश्यकता पड़ती है, युद्ध को रोकने की आवश्यकता पड़ती है, तो गुट निरपेक्षता इसमें पूरी तत्परता से अपनी भूमिका निभाता है। तो गुट निरपेक्षता का अर्थ तटस्थता बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। अगर हम तटस्थता के उदाहरण की बात करें दोस्तों तो स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है जो पूरी तरह से विश्व राजनीति या विश्व अंतर्राष्ट्रीय विश्व में अपने आप को पूरी तरह से अलग थलग किए हुए है। ठीक है, ये दोस्तों पॉइंट क्लियर हो गया, आई होप क्लियर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं गुटनिरपेक्ष आंदोलन की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की, तो इसका विकास कैसे हुआ। दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अगर विकास की बात करें तो हमें पता है कि सेकंड वर्ल्ड वार के बाद इसके विकास की शुरुआत होती है, यानी दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद शीत युद्ध का दौर शुरू हुआ, जिसमें संपूर्ण विश्व वैचारिक आधार पर दोस्तों मुख्य दो गुटों में बंट गया था। इस वैचारिक युद्ध के एक छोर पर साम्यवादी सोवियत संघ देश था, तो दूसरे छोर पर दोस्तों पूंजीवादी अमेरिका जैसी महाशक्तियां मौजूद थी। इसके बारे में हमने पहले चैप्टर में पहले पार्ट में भी पढ़ा हुआ है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं गुटनिरपेक्ष के बारे में, शुरुआत कैसे हुई। असल में गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना औपने औपनिवेशिक व्यवस्था के पतन के दौरान हुई थी। दोस्तों औपनिवेशिक व्यवस्था के पतन के बाद अगर हम बात करें तो वो देश जिन देशों का छोटे देशों पर अधिकार होता है तो उन्हें उसे हम औपनिवेशिक व्यवस्था कहते हैं। अगर हम उन्नीस सौ सैंतालीस तक की बात करें दोस्तों तो विश्व के अधिकांश देश जो है उपनिवेश थे बड़े-बड़े विकसित देशों के। एग्जाम्पल के लिए अगर हम भारत की बात करें तो भारत भी ब्रिटेन का एक उपनिवेश था, राइट। अब वो दो देश जो उपनिवेश थे, अब वो देश धीरे धीरे आज़ाद हो रहे थे। उनमें से दोस्तों एक भारत भी शामिल था, जो अभी हम ब्रिटेन से 1947 में आज़ाद हुए थे और हम अपने एक अलग पहचान बनाने की कोशिश कर रहे थे। और उन्हीं पहचान में एक दोस्तों संगठन बना जिसे हम आज NAM के नाम से भी जानते हैं। ठीक है दोस्तों, उपनिवेशवाद से स्वतंत्र हुए इन देशों ने स्वयं को दोनों गुटों, जिसमें सोवियत संघ और अमेरिका से दूर दूरी बनाए रखा और एक ऐस, ऐसे संगठन के रूप में गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की जो स्वतंत्र और तटस्थ रहने की मांग कर रहा था। दोस्तों स्वतंत्र और तटस्थ रहने की मांग का मतलब यह है कि स्वतंत्र यानी ये देश, यानी जो भी गुटनिरपेक्ष के सदस्य देश हैं वो स्वतंत्र रूप से अपनी विदेश नीति का निर्धारण कर सके, यानी वो अपनी मर्जी से किसी देश के साथ संबंध बना सकते थे और अपनी मर्जी से ही किसी देश के साथ संबंध विच्छेद भी कर सकते थे। तटस्थ रहने मतलब ये था दोस्तों कि वो अपने नीतियों का निर्धारण स्वयं करेंगे और पूरी तरीके से अपने सोच विचार के साथ क्या सही है क्या गलत है, इसके बाद किसी दूसरे बात पर निर्णय देंगे, किसी दूसरे कहने पर निर्णय नहीं देंगे। ठीक है, तो इस वजह से गुटनिरपेक्षता की नींव पड़ी। अब जान लेते हैं दोस्तों वह कौन सा सम्मेलन था जिस पर इसकी नींव पड़ी थी। तो दोस्तों सबसे पहली बार अगर हम बात करें तो गुटनिरपेक्षता की का, की ओर पहला अहम कदम दोस्तों कब उठाया गया? बाड़ू सम्मेलन में। इस समय दोस्तों यहाँ पर एक सम्मेलन हुआ था जिसे हम एफ्रो एशियाई सम्मेलन कहते हैं। एफ्रो एशियाई सम्मेलन का मतलब है दोस्तों कि इसमें दक्षिण अफ्रीका और एशिया के प्रमुख देश शामिल हुए थे और ये वर्ष 1955 के मध्य में किया गया था। और जिसमें कौन कौन से देश शामिल थे दोस्तों? इसमें भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू मिस्र के अब्दुल अब्दुल नासिर, ठीक, सुकराणो और मार्शल टीटो के अलावा क्वामे इनक्रूमा जैसे महत्वपूर्ण नेता शामिल थे। और इस सम्मेलन में विश्व शांति और सहयोग संवर्धन संबंधी घोषणा पत्र जारी किया गया था। तो दोस्तों यहाँ से प्रश्न आता है कि बांडुंग सम्मेलन कब हुआ था? तो बांडुंग सम्मेलन वर्ष 1955 में हुआ था। इसी सम्मेलन को हम एफ्रो एशियाई सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं। यानी आप एक तरह से कह सकते हैं कि दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन की नींव यहाँ पर रखी जा चुकी थी या अब गुटनिरपेक्ष आंदोलन दोस्तों पूरी तरह से सामने आने वाला था। ठीक है दोस्तों, चलिए अब बात कर लेते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना। तो दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना वर्ष 1961 में होती है। बेलग्रेड दिया दोस्तों, बेलग्रेड सर्बिया, बेलग्रेड में 1961 में इसकी स्थापना होती है। और अगर वर्तमान में इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय दोस्तों इंडोनेशिया के जकार्ता में है। यहाँ से एक नंबर से प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि अब पूरी तरीके से सिलेबस चेंज हो चुका है। 80% जो दोस्तों वो क्वेश्चन हमारे बुक से आएंगे और 20% दोस्तों जो प्रश्न आएंगे वो आउट ऑफ सिलेबस होंगे। तो इसलिए अब हमें नए तरीके से पढ़ाई शुरू करनी है। हमें किताब में जो तो है वो पढ़ना है पढ़ना है, इसके अलावा इससे संबंधित अन्य तथ्यों को भी पता करना है। तो दोस्तों हमारा चैनल इसीलिए पूरी तरीके से नए सिलेबस के आधार पर कक्षाएँ हम लागू करेंगे, शुरुआत करेंगे और हम ये पूरी साल कोशिश करेंगे कि आपको हर वो टॉपिक बताएं जो एग्जाम से रिलेटेड हो और उससे संबंधित हो। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं बांडुंग सम्मेलन। दोस्तों बांडुंग सम्मेलन के छः वर्ष बाद सितंबर 1961 में युगोस्लाविया के बेलग्रेड में गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। तो दोस्तों यहाँ से प्रश्न बनता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब होता है? तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो नींव पड़ी वो थी पहले शिखर सम्मेलन 1961 में। कहाँ पर दोस्तों? युगोस्लाविया में बेलग्रेड में इसका पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाता है। और इस पहले शिखर सम्मेलन में दोस्तों कुल 25 देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। क्लियर हो गया दोस्तों, 25 देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। पहला शिखर सम्मेलन 1961 में कहाँ हुआ? युगोस्लाविया के बेलग्रेड में। ठीक है, वर्तमान की अगर हम बात करें दोस्तों तो वर्तमान में गुटनिरपेक्ष आंदोलन संयुक्त राष्ट्र के बाद दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक समन्वय और परामर्श का मंच है। यानी गुटनिरपेक्ष आंदोलन अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बाद ये दूसरा सबसे बड़ा एक मंच है जो विश्व के विकासशील देशों को एक मंच प्रदान करता है, जो जहां पर वो अपनी बात मुखरता से रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त दोस्तों इस समूह में 17 देशों और 10 अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के पर्यवेक्षक दर्-, के दर्जा प्राप्त देश भी हैं। वर्तमान में इसके कुल कितने सदस्य देश हैं? तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में दोस्तों वर्तमान में सदस्य देश जो है 120 हैं। इसके साथ साथ सत्रह देशों और दस अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी इसके पर्यवेक्षक के दर्जा प्राप्त हैं। पर्यवेक्षक का मतलब होता है दोस्तों वह देश जो इसके मीटिंगों में भाग लेते हैं, इसके बैठकों में भाग लेते हैं, उन्हें पर्यवेक्षक का दर्जा मिला होता है और ये देश आगे चलकर इसके सदस्य बन सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो जाता है दोस्तों। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, परंतु मैं आपको गारंटी देता हूँ अगर आपने वीडियो पूरी देखी तो आपको फिर दोबारा से गुटनिरपेक्ष आंदोलन को पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, आपको इसी वीडियो में पूरी समझ विकसित हो जाएगी। दोस्तों हमारा चैनल नया है तो आपको कभी ये ना लगे कि नया चैनल है इसे देखे या नहीं देखे, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग नहीं देखेंगे तो हमारा चैनल आगे कैसे बढ़ेगा, क्योंकि हर चैनल दोस्तों शुरुआत में नया ही होता है। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, शेयर भी कर दें। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक सदस्यों से। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, अगर हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक सदस्यों की बात करें तो इसमें दोस्तों जोसेफ ब्रास टिटो जो युगोस्लाविया के हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री, गमाल अब्दुल नासिर मिस्र के हैं, सुकर्णो दोस्तों इंडोनेशिया के हैं और क्वामे नक्रूमा घाना के राष्ट्रपति। दोस्तों इन पांच सदस्यों के लोगों के ही सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रही है गुटनिरपेक्ष आंदोलन के स्थापना में। ठीक है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, यहाँ से दोस्तों मिलान के भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसको भी आपको नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना है दोस्तों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं गुटनिरपेक्ष आंदोलन के उद्देश्य की। दोस्तों किसी भी संगठन की जब स्थापना की जाती है उसके पीछे एक मुख्य उद्देश्य होता है। इसी आधार पर दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन के भी अपना एक मुख्य उद्देश्य है। अगर हम इसके पहले उद्देश्य की बात करें तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय शांति को बनाए रखना है। गुटनिरपेक्ष का जो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है दोस्तों वो अंतर्राष्ट्रीय शांति को बनाए रखना, यानी विश्व में सेकेंड वर्ल्ड वार जैसी दूसरी स्थिति पैदा ना हो, इस स्थिति को बनाए रखना इसका प्रमुख उद्देश्य माना गया है। दूसरा इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, वो है सैन्य गठबंधन, सैन्य गठबंधनों से पर्याप्त दूरी बनाए रखना। कौन से सैन्य गठबंधन दोस्तों? वो सैन्य गठबंधन जो अमेरिका और सोवियत संघ के थे। यानी अगर अमेरिका की बात करें तो नाटो, सीटो और सेंटो, और सोवियत संघ की अगर हम बात करें तो वार्सा पैक्ट। इन्हीं सैनिक गठबंधनों से अपने आप को दूरी बनाए रखना ही इनका प्रमुख उद्देश्य था। अगर दोस्तों अगर ये दूरी नहीं बनाए रखते तो विश्व में युद्ध की स्थिति पूरी तरीके से तैयार हो चुकी थी और युद्ध हो भी जाता। तीसरा उद्देश्य क्या था दोस्तों इसका? साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का विरोध करना। गुटनिरपेक्ष के, क्योंकि दोस्तों गुटनिरपेक्ष के अधिकतर देश साम्राज्यवाद के शिकार थे, उपनिवेश का उपनिवेशवाद के शिकार थे, इसलिए इस गठबंधन का उद्देश्य ये था कि दुनिया में साम्राज्यवाद को पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाए और कोई भी देश अब उपनिवेश का शिकार ना हो, ये भी इसका एक उद्देश्य था। चौथा दोस्तों क्या था? रंग भेद की नीति के विरुद्ध संघर्ष की शुरुआत करना और मानवाधिकारों की रक्षा के लिए यथासंभव प्रयास करना। गुटनिरपेक्षता को दोस्तों का जो NAM का आंदोलन का जो उद्देश्य वो यह है कि रंग भेद की, जो रंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है, चाहे वो दक्षिण अफ्रीका की बात को हो चाहे अमेरिका की बात हो, दुनिया में रंग के आधार पर जो भेदभाव किया जाता है, नस्लवाद, जो नस्लवाद की स्थिति बनी हुई थी उसको पूरी तरह से समाप्त करना दोस्तों और मानव अधिकारों की रक्षा करना, राइट, ये भी इसका उद्देश्य था।
इसके पांचवें उद्देश्य की अगर हम बात करें दोस्तों तो शीत युद्ध की राजनीति का त्याग करना और स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अनुसरण करना। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन दोस्तों पूरी तरीके से शीत युद्ध की जो राजनीति को पूरी तरह से इसका त्याग करने के अग्रसर था, यानी ये ऐसी स्थिति नहीं बना बनने देना चाहता था जो दुनिया लगातार युद्ध में ही फंसी रहे। ये पूरी तरीके से दोस्तों एक स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अनुसरण करना चाहता था ताकि देश जो है वो स्वतंत्र रूप से अपना विकास कर सके, कोई देश किसी देश को गुलाम ना रहे। ये उद्देश्य था दोस्तों, यहाँ पे भी क्लियर हो जाता है। आई होप दोस्तों ये क्लियर हो गया वो पॉइंट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों शीत युद्ध की यानी गुटनिरपेक्ष आंदोलन की विशेषता की। दोस्तों इसकी कुछ विशेषता है, अगर हम इसकी विशेषता की बात करें तो विशेषता अपने आप को आपको पता चल चुकी होगी, यानी यह सभी प्रकार के सैनिक राजनीतिक सुरक्षा संधियों तथा गठबंधनों का विरोध करने की नीति। यानी गुटनिरपेक्षता क्या थी दोस्तों, सैनिक गठबंधनों से अपने आप को दूरी बनाए रखना ताकि ये देश जो अभी नौ स्वतंत्र राष्ट्र है इन सैनिक गठबंधनों में शामिल ना हो जाए। अगर ये देश शामिल होते दोस्तों तो पूरी तरह की दुनिया युद्ध की नीति की ओर चल पड़ती। गुटनिरपेक्षता की नीति का मानना है कि सैनिक गठबंधन साम्राज्यवाद, युद्ध तथा नव उपनिवेशवाद को बढ़ावा देते हैं। यह शीत युद्ध या अन्य नामों को जन्म देते हैं, इन्हीं से विश्व शांति भंग होती है। बिल्कुल दोस्तों, शीत युद्ध अगर हम बात करें तो वो भी इन्हीं सैनिक गठबंधनों की ही देन थी ये, क्योंकि ये दोनों सैनिक गठबंधन दोस्तों अधिक से अधिक राज्यों को, अधिक से अधिक राष्ट्रों को अपने अधिकार में लेना चाहते थे और इसी अधिकार ने दोस्तों पूरी तरह से दुनिया को शीत युद्ध की आग में झोंक दिया था। क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन और भारत की स्थिति की। दोस्तों अगर हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन भारत की बात करें तो आपको पता है दोस्तों भारत गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक और सबसे महत्वपूर्ण सदस्यों में से एक है। क्योंकि अगर हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन की अगर हम बात करें तो ऐतिहासिक रूप से दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करने वाले ही हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो जाता है। और इसके अलावा भी भारत ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय पटल पर गुटनिरपेक्ष आंदोलन को आगे ले जाने की हो, चाहे यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के पटल पर गुटनिरपेक्षता का उद्देश्य विश्व शांति को दुनिया के सामने रखने की बात हो, ये सभी दोस्तों हमने किया है। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरासी गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो, आ, सब, जो मीटिंग थी दोस्तों भारत के नई दिल्ली में की गई थी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 1970 के दशक तक दोस्तों भारत ने इस आंदोलन की बैठकों में सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था, किंतु 1970 के दशक के बाद गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भारत की स्थिति बदलने लगी और सोवियत संघ की ओर भारत का झुकाव बढ़ने लगा, जिससे गुटनिरपेक्ष आंदोलन के उद्देश्यों को लेकर छोटे देशों के बीच भ्रम की स्थिति पैदा हो गई। इससे दोस्तों जैसे हमने सोवियत संघ के साथ 20 वर्षीय संधि की, उसको लेकर भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति पर सवाल उठाए जाने लगे कि क्या भारत की जो गुटनिरपेक्षता की नीति है, क्या भारत ने इस गुटनिरपेक्षता नीति का पालन किया है, क्या हमने इस गुटनिरपेक्षता के मूल उद्देश्य को खंडित किया है, ये कहा जाने लगा क्योंकि हमने रूस के साथ 20 वर्षीय संधि कर ली थी। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ये बात क्लियर हो जाती है। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि भारत ने गुटनिरपेक्षता नीति को अपनाना अपनाया क्यों, यानी हमारे गुटनिरपेक्षता नीति के अपनाने के पीछे के कारण क्या थे। अगर कारणों की बात करें तो सबसे पहला कारण था कि गुटनिरपेक्ष गुटनिरपेक्षता राष्ट्र हितों के अनुरूप थी। दोस्तों भारत ये नहीं चाहता था कि वह किसी गुट में शामिल होकर दूसरे गुटों को अपना शत्रु बना ले। क्यों दोस्तों, अगर हम गुटनिरपेक्षता हमने इसलिए अपनाया क्योंकि ये हमारे राष्ट्र हित के अनुरूप था। राष्ट्र हित के अनुरूप का मतलब यह था यदि हम किसी भी एक गुट में शामिल होते दोस्तों तो हमें दोनों गुटों में से किसी एक की दुश्मनी को एक्सेप्ट करना पड़ता जो हमारे राष्ट्र हित के लिए सही नहीं था। क्योंकि हमारा राष्ट्र हित अभी दोस्तों इसमें था कि हम दोनों गुटों से सहायता प्राप्त करके अपना विकास कर सके, अपने नागरिकों का विकास कर सके। तो इस वजह से भी भारत ने गुटनिरपेक्षता का पालन किया। दूसरा था दोस्तों वो था विश्व शांति की इच्छा। भारत दोस्तों हमेशा से विश्व शांति की ओर हमेशा से ही अग्रसर रहा है। अगर हम अपने आर्टिकल आर्टिकल 51 क्लोज ए की बात करें तो उसमें भी दोस्तों हमने अंतर्राष्ट्रीय शांति की बात करी है। तो यानी भारत दोस्तों जो है प्राचीन काल से ही विश्व शांति की स्थापना की बात करते आया है। तो ये हमारी नीति थी, इसलिए भी हमने गुटनिरपेक्षता की नीति का पालन किया। तीसरा था विदेशी सहायता की आवश्यकता। दोस्तों आपको पता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ और भारत को पूरी तरह से निचोड़ने के बाद ब्रिटेन ने हमें स्वतंत्र कर दिया, यानी अब हमारे पास कुछ भी नहीं था। और अब हमें अपने नागरिकों से जो हमने वादा किया था स्वतंत्रता के प्राप्ति के समय उसको पूरा करना था। और उस वादों को पूरा करने के लिए दोस्तों हमारे पास संसाधन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, हमारे पास संसाधन नहीं थे और उसी संसाधनों को प्राप्त करने के लिए हमने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को अपनाया। और क्यों अपनाया? क्योंकि इससे हमें दोनों देशों की सहायता समय समय पर प्राप्त होती रही। ये क्लियर हो दोस्तों। अब स्वतंत्र विदेश यानी स्वतंत्र नीति निर्धारण करने के लिए हमने गुटनिरपेक्षता नीति का को अनुसरण इसलिए किया दोस्तों क्योंकि इसके अनुसरण करने के बाद हमारी अपनी एक स्वतंत्र नीति कायम हो गई, यानी हम किसी दूसरे पर दबाव, यानी हम पर किसी दूसरे देश का दबाव नहीं रहा, यानी हम जिस मर्जी देश के साथ संबंध स्थापित कर सकते थे और जिस मर्जी देश के साथ संबंध को विच्छेद कर सकते थे। इसके अलावा भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए दोस्तों भारत पिछले 200 वर्षों तक ब्रिटिश सरकार के गुलाम रहा, उपनिवेश रहे। और अब हमने आज़ादी किस लिए पाई थी दोस्तों? हमारी आज़ादी का मुख्य उद्देश्य ये था कि हम स्वतंत्र होंगे और स्वतंत्र होने के साथ साथ हम अपने नागरिकों की संप्रभुता, स्वतंत्रता और न्याय दिलाने की बात करेंगे, न्याय देंगे। तो ये चीज़ें सभी तभी पूरी हो पाती दोस्तों जब हम किसी दूसरे गुट में शामिल ना होते, हम अपने एक स्वतंत्र नीति का अनुसरण करते, जिससे हमारी प्रतिष्ठा भी बढ़ गई। तो ये वजह थी दोस्तों जिसके कारण हमने गुट निरपेक्षता की नीति को अपनाया। ये भी क्लियर हो गया, आई होप दोस्तों क्लियर हो गया। दोस्तों इसी बात पर एक लाइक और एक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही है। चलिए अब अगला पॉइंट कर लेते हैं दोस्तों।
अगला हमारा पॉइंट दोस्तों है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की अब तक की उपलब्धियां क्या है। दोस्तों जिस उद्देश्य के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की गई थी, तो हमारे सामने प्रश्न बनता है कि क्या गुटनिरपेक्ष आंदोलन ने, गुटनिरपेक्षता ने अपनी उस उन उपलब्धियों को प्राप्त किया जिसके जिसका उद्देश्य यानी जिसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। तो सबसे पहले दोस्तों जान लेते हैं कि हमारी उपलब्धि यानी गुटनिरपेक्ष आंदोलन की क्या उपलब्धियां रहीं। पहली दोस्तों इसकी उपलब्धि निशस्त्रीकरण यानी हथियारों की, की रोक लगाना। दोस्तों सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जब दुनिया दो गुटों में बढ़ चुकी थी तो इसमें सोवियत संघ और अमेरिका एक दूसरे से प्रतिद्वंदी प्रतिद्वंद्विता कर रहे थे और इसी कंपटीशन के चक्कर में हथियारों की होड़ बढ़ गई थी। यानी अमेरिका द्वारा ऐसे आधुनिक मारक क्षमता के हथियार तैयार किए जाते, परमाणु बमों का आविष्कार किया जाता, ठीक उसी प्रकार से सोवियत संघ के द्वारा। तो दुनिया दोस्तों हथियारों की होड़ में पूरी तरह फंस चुकी थी, लेकिन गुट निरपेक्षता ने हथियारों की ओर में कमी को लागू कर दिया यानी कमी कर दी। दूसरी उपलब्धि गुटनिरपेक्षता की दोस्तों ये रही है कि दोनों गुटों द्वारा मान्यता प्राप्त। दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन, गुटनिरपेक्षता NAM, ये एक ऐसी संगठन था दोस्तों जिसे दोनों गुटों ने मान्यता प्राप्त कर दी, मान्यता प्रदान की थी, चाहे वो सोवियत संघ हो चाहे अमेरिका हो। तीसरी उपलब्धि दोस्तों ये रही इसकी कि संयुक्त राष्ट्र स्वरूप को रूपांतरित करना। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र स्वरूप क्या था आपको पता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी और राष्ट्र संघ का उद्देश्य था अंतर्राष्ट्रीय शांति की स्थापना करना। उसके बाद 1945 में यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कर दी गई और उसका उद्देश्य क्या था, अंतर्राष्ट्रीय शांति की स्थापना करना। दोस्तों इन्हीं दोनों संगठनों के स्वरूप को पूरी तरह से लागू किसने किया, गुटनिरपेक्षता ने। ये इसकी तीसरी उपलब्धि रही दोस्तों। इसकी चौथी उपलब्धि क्या है दोस्तों, शीत युद्ध को सशस्त्र युद्ध में बदलने से रोकना। दोस्तों गुटनिरपेक्षता की जो सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से अगर हम एक की बात करें तो वो है कि शीत गुटनिरपेक्षता ने शीत युद्ध के दौरान छोटे छोटे देशों में जो जो छुटपुट युद्ध हो रहे थे उस युद्ध को बड़े युद्ध में तब्दील होने से रोका। ये इसकी सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। पांचवी इसकी उपलब्धि क्या है दोस्तों, वो है विकासशील राष्ट्रों के लिए आर्थिक सहयोग की बुनियाद रखना। जी हाँ दोस्तों, विकासशील राष्ट्र के लिए इसने नौ आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना करी जिसमें विकासशील देश अपने उद्योगों को विकास की ओर अग्रसर कर सकते थे। ये भी इसकी एक उपलब्धि है जिसकी नींव की हम बात करते हैं। छठी इसकी उपलब्धि दोस्तों क्या रही है, वो है विश्व राजनीतिक संघर्षों को टालना। विश्व राजनीतिक संघर्ष का मतलब यह है दोस्तों कि दुनिया दो गुटों में बटी हुई थी और वैचारिक मतभेद पूरी तरह से काम हो गया था। अधिकतर देश गुटों में शामिल होना चाहते थे और गुटों में शामिल होने के लिए दोस्तों में दोनों को राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता लगातार बढ़ती चली जा रही थी और इसी राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता को संघर्ष में बदलने से रोकने का काम किसने किया, गुटनिरपेक्ष आंदोलन ने। तो दोस्तों ये है गुटनिरपेक्ष आंदोलन की उपलब्धियां। आई होप ये भी आपको क्लियर हो चुका होगा। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की हम बात करते हैं। अगला दोस्तों हमारा है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की प्रासंगिकता। दोस्तों हमें सभी को पता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना जो है वो शीत युद्ध के दौरान की गई, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद। तो अब क्या इसकी प्रासंगिकता अभी भी कायम है, क्योंकि शीत युद्ध जो है दोस्तों समाप्त हो चुका है और वर्ल्ड वार भी समाप्त हो चुका है।
दोस्तों, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का उदय कब हुआ था? मुख्यतः उपनिवेशवाद और शीत युद्ध की पृष्ठभूमि में हुआ था, किंतु अब दोनों ही समाप्त हो चुके हैं, जिसके कारण लोग मानते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो प्रासंगिकता है वह भी समाप्त हो गई है। हालांकि अधिकांश जानकार और इतिहासकार मानते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन आज भी अपने सिद्धांतों के कारण उतना ही प्रासंगिक है जितना शीत युद्ध के दौरान में था। दोस्तों, अब गुटनिरपेक्ष आंदोलन की प्रासंगिकता क्या है, इसको हम कैसे कह सकते हैं? दोस्तों, वर्तमान में भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन उतना ही प्रासंगिक है जितना कि पहले था। इसकी हम इसकी बात की पुष्टि कैसे कर सकते हैं? पहला है कि विश्व शांति को बनाए रखने में आज भी दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन की आवश्यकता पहले जैसे ही बनी हुई, यानी जैसे पहले आवश्यकता थी वैसे आज भी इसकी आवश्यकता पूरी तरह से बनी हुई है, इसमें कोई कमी नहीं आई है। क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को बनाए रखने में भी आज भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन वैसे ही प्रासंगिक है जैसे कि पहले था। न्याय संगत विश्व व्यवस्था को बनाए रखने में भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन आज भी प्रासंगिक है। दोस्तों, विकासशील देशों के लिए एक मंच प्रदान करने का काम आज भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन कर रहा है, जिसमें आप अंकटाड की बात कर सकते हैं, नियो की बात कर सकते हैं। नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन की प्रासंगिकता आज भी वैसे ही बरकरार है। और विकासशील देशों में लोकतंत्र की बुनियादी मांग को सुचारू रूप से चलाने के, के लिए भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन पहले की तरह ही आज भी प्रासंगिक माना गया है। ये भी क्लियर होगा दोस्तों, I hope clear हो गया होगा। इसी बात पर दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है। दोस्तों, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करें। दोस्तों, हमारे द्वारा बहुत मेहनत की जाती है और आप लोगों को दोस्तों एक लाइक और इसको व्यू पूरा देखा करें तो ताकि हमारे हमारे लिए और भी ज़्यादा हम इससे प्रोत्साहित हों और और भी आपके लिए मेहनत करें दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भारत की आलोचना क्यों की जाती है, यानी गुटनिरपेक्ष जो नीति है उसमें भारत की आलोचना क्यों की जाती है। तो आलोचना की हम बात करें दोस्तों, आपको पता है कि भारत द्वारा जो है 1971 में सोवियत संघ यानी रूस के साथ 20 वर्ष की संधि की गई थी और इसी के बाद से दोस्तों भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति को कुछ आलोचकों द्वारा अनियमित या सिद्धांत विहीन कहा गया है। उनके अनुसार जो है दोस्तों, जो भारत में भारत की जो गुटनिरपेक्षता की नीति में नियमितता नहीं है, क्योंकि महाशक्तियों के खेमे में शामिल होने वाले देशों की आलोचना करने के अलावा भारत ने स्वयं ही 1971 में सोवियत संघ के खेमे में शामिल हो गया था। और दोस्तों आलोचक ये भी आलोचना करते हैं कि भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति सिद्धांत विहीन है, क्योंकि समय समय पर भारत ने अपने राष्ट्र हितों की पूर्ति के लिए प्राय महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय विषयों से हमेशा बचता रहा है, ये आलोचक कहते हैं दोस्तों। परंतु फिर भी भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति को अनियमित या सिद्धांतविहीन नहीं कहा जा सकता दोस्तों, क्योंकि भारत ने कई अंतर्राष्ट्रीय विषयों में निष्पक्षता से अपनी सक्रियता निभाई है। ये 1971 में दोस्तों हमने जो संधि की थी वो भी हमने राष्ट्र हित के लिए संधि की थी, ना कि हमारी किसी और पूर्ति के लिए, ठीक है। तो इसलिए भारतीय गुटनिरपेक्षता नीति को सिद्धांत विहीन और इसको अनियमित कहना सरासर पूरी तरह से गलत है दोस्तों। चलिए ये भी टॉपिक क्लियर हो जाता है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं थोड़े से गुटनिरपेक्ष आंदोलन के बारे में। दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जो फुल फॉर्म है, जिसे हम NAM कहते हैं, NAM का फुल फॉर्म क्या है? Non aligned movement, right दोस्तों। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन क्या हुआ दोस्तों? 1961 में बेलग्रेड में इसका प्रथम सम्मेलन हुआ। बेलग्रेड कहाँ पर है दोस्तों? सार्बिया, ठीक है। अब तक गुटनिरपेक्ष आंदोलन के कुल कितने सम्मेलन हो चुके हैं? तो दोस्तों अब तक जो है 18 सम्मेलन हो चुके हैं। 18 जो सम्मेलन था दोस्तों 2019 में अजरबैजान की राजधानी बाकू में रखा गया था, परंतु इसकी जो बैठक दोस्तों ये 2020 में हुई है और ये बैठक पहली बार ऑनलाइन मोड के माध्यम से की गई, यानी पहली बार वर्चुअल जो मीटिंग की गई है। और इस और इस वर्चुअल मीटिंग में जो थीम थी इस साल की दोस्तों वो ये थी यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड, यानी कोविड महामारी के लिए एकजुट होना। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। वर्तमान में हमने पहले बता दिया, वर्तमान में अगर हम गुटनिरपेक्ष सदस्यों की बात करें तो 120 सदस्य देश हैं, ठीक है। और अगर हम भारत की बात करें तो भारत के प्रधानमंत्री, वर्तमान में जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, पहली बार गुटनिरपेक्ष आंदोलन में अजरबैजान के बाकू में बैठक में भाग लिए थे। ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने दो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भाग नहीं लिया था। दोस्तों गुटनिरपेक्ष आंदोलन से संबंधित सभी फैक्ट हमने चेक पूरी तरह से क्लियर कर लिया दोस्तों। अगर गुटनिरपेक्ष आंदोलन से संबंधित कोई और प्रश्न आपके दिमाग में है, कोई और प्रश्न अगर हमसे छूट गया दोस्तों, तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि उसका उत्तर आपको कमेंट में दिया जाए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, हमारे चैनल the political master को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, और अपने आप को सेफ और सुरक्षित रखिए दोस्तों।